तो दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel AKC technical classes में। दोस्तों आज हम बताएंगे आपके First Semester में जो इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच है, जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, उनको First Semester में कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, सब आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। और आपको कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, किस सब्जेक्ट से कितने नंबर का आता है और किस सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होता है, किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होता है, सब कुछ आज आपको इस वीडियो के द्वारा बताया जाएगा। तो सबसे पहले हम आपको अगर बता दें, जो आपका Diploma का जो भी सब्जेक्ट होता है, जो आपका सिलेबस चेंज हो चुका है या जो नया आया है, सब कुछ आपको हम बताएंगे। तो उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, अगर आपको पीडीएफ चाहिए Diploma First Semester electronics branch के सभी सब्जेक्ट की, ध्यान से सुन लीजिए, Diploma First Semester electronics branch के सभी सब्जेक्ट की अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो आप लोग हमारे व्हाट्सएप नंबर यानी निन्यानवे उन्नीस सत्तासी बावन तिरपन पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं और अपने Diploma के First Semester का सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो जो टेलीग्राम आईडी है वो है आपकी AKC technical classes. क्या है आपकी AKC technical classes. तो आप लोग सर्च कीजिएगा, टेलीग्राम में जाकर ओपन कीजिएगा, सर्च कीजिएगा AKC technical classes, उससे ज्वाइन हो जाइएगा और अब आपका जो भी सब्जेक्ट है आपके First Semester में वहाँ से अपना डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके अलावा आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, आप लोग हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी आपको नॉलेज दी जाती है। तो इंस्टाग्राम आईडी जो है वो भी है आपकी AKC technical classes, यानी जितने भी सोशल मीडिया साइट्स हैं वहाँ पर अगर आप लोग AKC technical classes search करेंगे तो आप लोग पा सकते हैं। और जो इंस्टाग्राम है उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे, वहाँ से भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे कि जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं उनको थर्ड सेमेस्टर में पढ़ना कौन-कौन सा सब्जेक्ट है और उसका जो पूरा आपका थियरी प्रैक्टिकल जो होता है कितने कितने नंबर का होता है वो सब आपको हम बताएंगे। तो देखिए यह है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का और इसमें देखेंगे हम First Semester. और अगर आपको हम बता दें कि आप लोग ये जो पूरा सिलेबस होता है किस प्रकार से अपना पूरा आप लोग सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं, न्यू सिलेबस आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो उसके लिए भी हमने एक वीडियो बना दिया है कि Diploma के आप लोग चाहे किसी भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हो, किसी भी ईयर के स्टूडेंट हो, अपना पूरा सिलेबस कैसे डाउनलोड करेंगे। तो उस वीडियो का लिंक जो है, उस वीडियो का जो लिंक है आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से वीडियो जाकर ओपन कीजिएगा और अपना पूरा सिलेबस डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हम कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट में।
देखिए, आपके टोटल सेवन सब्जेक्ट हैं First semester में Electronics Engineering के स्टूडेंट का। तो इसमें कौन-कौन सा एग्ज़ाम देना है और कौन-कौन सा एग्ज़ाम नहीं देना है वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सी एस फर्स्ट यानी Communication स्किल फर्स्ट की, तो इसका जो है एग्ज़ाम लिया जाएगा जो कि 50 नंबर का आपका एग्ज़ाम होगा और इसका प्रैक्टिकल भी होगा जो कि आपका होगा 20 नंबर का। और एग्ज़ाम का जो टाइम रहेगा 50 नंबर वाला वह आपके लिए मिलेगा ढाई घंटा। ढाई घंटे में आपको 50 नंबर का पेपर सॉल्व करना पड़ेगा और इस 50 में कम से कम आपको 17 नंबर लाना पड़ेगा। अगर आप लोग 17 नंबर लाते हैं तभी आप लोग पास माने जाएंगे, अन्यथा की स्थिति में आपका बैक लग जाएगा। तो फिर अगले सेमेस्टर में आपको बैक एग्ज़ाम फिर से देना पड़ेगा। तो कोशिश आप लोग ऐसा कीजिए, पढ़ाई ऐसी कीजिए कि आप लोग बैक ना पाएँ, मतलब बैक से आप लोग क्लियर रहें। तो इस क्रम में हम आपको बता दें कि जितने भी सब्जेक्ट हैं आपके हमारे चैनल पर First semester के हैं या अन्य किसी भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, सबके ब्रांच की तैयारी कराई जाती है सभी सब्जेक्ट की। तो आप लोग चैनल पर विजिट ज़रूर करते रहें। तो ये हो गया Communication स्किल फर्स्ट। आगे अगर बात करें सेकेंड सब्जेक्ट आता है Applied Mathematics फर्स्ट, जो कि होता है आपका 50 नंबर का और इसके लिए भी आपका ढाई घंटे का समय रहता है और मिनिमम मार्क जो है वह 17 नंबर आना चाहिए, तभी आप लोग पास माने जाएंगे। आगे आता है आपका Applied Physics first. Applied Physics first जो है ये भी आपका 50 नंबर का होता है, कम से कम आपको 17 नंबर लाना रहता है और इसका भी प्रैक्टिकल होता है, यानी 20 नंबर का आपका प्रैक्टिकल भी होगा इसका। और जो एग्ज़ाम टाइम रहता है वो ढाई घंटे का पूरा रहता है। तो इन सब तीन सब्जेक्ट के बारे में बता दिया। अगला सब्जेक्ट अगर बात करें तो है Applied Chemistry, जो कि किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट रहें उनके केवल First semester में केमिस्ट्री रहती है। तो ये भी आपकी 50 नंबर थियरी एग्जाम होगा, 20 नंबर आपका प्रैक्टिकल लिया जाएगा, कम से कम 17 नंबर लाना पड़ेगा पास होने के लिए। लेकिन आपको ये भी बता दें साथ में कि जो फिजिक्स का है, केमिस्ट्री का है, इन सब में सबसे अधिक बैक लगता है सभी स्टूडेंट का। तो आप लोग तैयारी ऐसा करें कि आपका बैक ना लगने पाए। अगला आता है Engineering Drawing फर्स्ट, ई डी जिसे बोल सकते हैं आप लोग। तो इसका केवल एग्जाम होगा और वह होगा 60 नंबर का एग्जाम होगा। इसका कम से कम पासिंग मार्क जो रहेगा वह रहेगा 20 नंबर। 60 में कम से कम आपको 20 नंबर लाना पड़ेगा, तभी आप लोगों का इसमें बैक नहीं लगेगा। और इसके लिए आपको 3 घंटे का समय दिया जाएगा। तो Engineering Drawing से संबंधित बहुत सारी वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं, आप लोग प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा। Engineering Drawing या Diploma First Semester all subject नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां से ओपन करके अपने अपने सब्जेक्ट की स्टडी करते रहिएगा। तो इसका प्रैक्टिकल नहीं होता है, केवल एग्जाम होता है। आगे है ई एम एम यानी Engineering Mechanics and Materials, जिसे आप लोग बोल सकते हैं Engineering Mechanics and Materials या ई एम एम।
तो इसका भी केवल आपका एग्ज़ाम होता है पचास नंबर का और टाइम रहता है ढाई घंटे और कम से कम सत्रह नंबर आपको लाना रहता है। इसका किसी भी प्रकार का कोई भी प्रैक्टिकल नहीं लिया जाता। अगला आता है आपका जनरल Workshop Practice फर्स्ट। तो इसका केवल आपका प्रैक्टिकल होगा, एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। तो इस प्रकार से इसका केवल प्रैक्टिकल होगा, एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। और यहाँ से अगर हम बात करें तो आपके जो टोटल थियरी मार्क्स हो जाते हैं और प्रैक्टिकल मार्क्स जो हो जाते हैं, यहाँ पर बता दें टोटल पूर्णांक आप लोगों का कितना होता है। और आपको ये भी पता होगा साथ साथ में कि आपके कॉलेज से सेशनल मार्क्स भी दिए जाते हैं। देखिए कम्युनिकेशन स्किल का थियरी हो गया पचास, मैथ का थियरी हो गया पचास, फिजिक्स का थियरी हो गया पचास, केमिस्ट्री का थियरी हो गया पचास, Engineering Drawing का थियरी हो गया साठ और Engineering Mechanics का थियरी हो गया पचास। यही तो हो गया। तो इस प्रकार से आपके केवल थियरी के जो हो जाएंगे ये हो जाएंगे आपके पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, छः, इकतीस, यानी तीन सौ दस नंबर आपको मिलेंगे थियरी नंबर से। इतना हो गया तीन सौ दस नंबर। अब बात करें प्रैक्टिकल की, तो कम्युनिकेशन स्किल का प्रैक्टिकल होता है बीस, फिजिक्स का होता है बीस, केमिस्ट्री का होता है बीस, उसके बाद जनरल Workshop Practice का होता है साठ। तो इसको जोड़ लेंगे तो टोटल आएगा एक सौ बीस नंबर। कितना आ जाएगा? एक सौ बीस नंबर हो जाएगा। यानी आपका थियरी और प्रैक्टिकल, थियरी यानी तीन सौ दस प्लस प्रैक्टिकल यानी एक सौ बीस, यानी थियरी और प्रैक्टिकल मिलाकर आपका टोटल हो जाएगा चार सौ तीस नंबर। तो यानी आपको चार सौ तीस नंबर की स्टडी करना है। अब टोटल क्या होता है आपका सेशनल कितना होता है, एक होता है S C A student cultural activity, वो कितने नंबर का होता है आइए उसको देख लेते हैं। तो देखिए चार सौ तीस ध्यान में रखिएगा, अभी आगे और हमें जोड़ना पड़ेगा तो चार सौ तीस को आप लोग ध्यान में रखिएगा ध्यान से, ठीक। तो चार सौ तीस यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं, नहीं तो भूल जाएंगे। ये हो गया। तो चार सौ तीस आपका थियरी एंड प्रैक्टिकल से हो जाता है। अब आगे अगर बात करें आपका होता है internal sessional marks. Internal sessional marks होता है जो आपका दो सौ दस नंबर का होता है। Electronics Engineering First Semester के स्टूडेंट का हम बता रहे हैं, जो कि दस, दो सौ दस नंबर का होता है। और ये कैसे मिलता है, ये आपके कॉलेज में जो टेस्ट लिए जाते हैं, जो आपके अटेंडेंस होती है, आपका जो व्यवहार रहता है, उन सब के आधार पर ये मार्क्स दिया जाता है। और एक यहाँ पर होता है एस सी ए यानी स्टूडेंट कल्चरल एक्टिविटी, ये जो होता है यह होता है तीस नंबर का। कितने का होता है? तीस नंबर का। तो यहाँ से टोटल ऐड कर लीजिए अपना और अपना पूरा जो पूर्णांक होता है वहाँ से मिल जाएगा, यानी जीरो सेवन छः सौ सत्तर, यानी इस प्रकार से आपका टोटल जो पूर्णांक रहेगा वह छः सौ सत्तर नंबर होगा। और इसमें से आपका 240 नंबर जो है वह आपके सेशनल मार्क्स रहेंगे, यानी इंटरनल जो मार्क्स होते हैं वो कॉलेज के द्वारा दिया जाता है, आपके अटेंडेंस पर, आपके टेस्ट के आधार पर, आप जैसा आप अपना अच्छा प्रदर्शन करते हैं उसके आधार पर। और जो 430 नंबर है वो थियरी और प्रैक्टिकल मिलाकर है, तो टोटल 670 नंबर का आपका होगा। अब इसमें आप लोग कितना मार्क्स पाते हैं वो आपके ऊपर निर्भर करता है, आप स्टडी कैसे करते हैं, अपना अटेंडेंस कैसे कराते हैं। तो टोटल आपका यहाँ पर हमने बता दिया। ये था Electronics Engineering के स्टूडेंट का। तो जैसे कि अलग-अलग ब्रांच के जो स्टूडेंट हैं सबके लिए अलग-अलग रूल्स हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट भी हैं। कुछ सब्जेक्ट कॉमन हैं, एक दो सब्जेक्ट अलग हो जाते हैं और उनका सेशनल मार्क्स भी कुछ अलग-अलग रहता है। तो हमने आपको सिविल का बताया है और आज बताया है इलेक्ट्रॉनिक्स का। सिविल और इलेक्ट्रॉनिक्स का हमने यहाँ पर बता दिया है। और syllabus download करने के लिए हमने बताया है कि वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा, वहाँ से अपना syllabus download कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। और हाँ, जितने भी सब्जेक्ट आपके इसमें हैं, इसमें से लगभग जितने भी सब्जेक्ट हमारे चैनल पर वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप लोग प्लेलिस्ट ओपन करके पढ़ लीजिएगा। धन्यवाद।